जब बाहुबली और आरआरआर जैसी फिल्में आई तो ये वो फिल्में बनी जिन्होंने इंडियन सिनेमा को वर्ल्ड लेवल पर पहुंचाया और वर्ल्ड लेवल के जो अवार्ड शोज हैं वहां पर ये फिल्में दिखाई गई, इन फिल्मों को तारीफ मिली। यानी कि कह सकते हैं कि इंडस्ट्री को आगे बढ़ाने के लिए एक film ही काफ़ी है, लेकिन ये भी सच है कि इंडस्ट्री को ध्वस्त करने के लिए एक film ही काफ़ी है और वो film है adipurush. जी हाँ, adipurush ऐसी पनौती साबित हुई है कि इसने इंडियन ऑडियंस को तो नाराज़ किया ही है और Bollywood इंडस्ट्री वाले भी इस film के खिलाफ हो गए हैं, इस film को बैन करने की डिमांड की है। अब ये film पूरे Bollywood को लेकर डूब रही है क्योंकि नेपाल ने ऐसा डिसीजन लिया है जिससे adipurush क्या पूरी Bollywood इंडस्ट्री इफेक्ट होगी। नेपाल में इंडियन फिल्मों की स्क्रीनिंग बैन कर दी गई है। adipurush से नाराज काठमांडू के मेयर ने यह ऐलान किया है कि हिंदी फिल्मों की स्क्रीनिंग नेपाल में नहीं की जाएगी, उनकी स्क्रीनिंग पर तुरंत बैन लगाया जाए। अब ऐसे में वो फिल्में भी इम्पैक्ट होगी जो आगे चलकर नेपाल में रिलीज होने वाली थी और नेपाल से जिन्हें अच्छी खासी इनकम मिल रही थी। adipurush ने ऐसा काम किया है कि Bollywood इंडस्ट्री के लिए आगे के दरवाजे खोले नहीं, बल्कि जो खुले दरवाजे थे उन्हें भी बंद कर दिया है। आपको बता दें कि adipurush film ने इतना डिसअपॉइंट किया है लोगों को कि लोग क्या खुद पुरानी रामायण वाले एक्टर्स भी बोल पड़े हैं कि क्या किया है और रामायण का नाम लेकर इस तरह की घटिया film कैसे बनाई है। इतना बजट, इतना पैसा तुम्हें दिया गया, तुमने उस पूरे पैसे को वेस्ट किया है। कई लोग कह रहे हैं कि adipurush के बाद omraut और manojmuntashir, इन दोनों के तो करियर ऑलमोस्ट खत्म हो चुके हैं। omraut को कोई भी अपनी film नहीं देगा डायरेक्ट करने के लिए और ना ही manojmuntashir से कोई आगे चलकर डायलॉग्स या गाने लिखवाएगा। वहीं बात करें prabhas कृति सैनन की तो कहा जा रहा है कि एक्टर्स को इतना इम्पैक्ट नहीं होगा, उन्हें वैसे ही फिल्में मिलती रहेगी क्योंकि एक्टर डायरेक्टर के कहने पर काम करते हैं। बट ये बिल्कुल सही है कि adipurush बहुतों को ले डूब रही है।